छत्तीसगढ़ विधानसभा चुनाव के तहत सभी 90 विधानसभा क्षेत्रों की मतगणना सुबह 8 बजे से कड़ी सुरक्षा के बीच सभी 33 जिला मुख्यालयों में मतगणना जारी है। डाक मतपत्रों की गणना के बाद साढ़े आठ बजे से सभी विधानसभा क्षेत्रों में ईवीएम पर डाले गए मतों की गिनती एक साथ शुरू हुई। इसके साथ ही सभी सीटों पर रुझान आने शुरू हो गई हैं। शुरुआती रुझानों में मुख्य विपक्षी भाजपा के मुकाबले सत्तारूढ़ कांग्रेस बढ़त बनाई हुई है। सभी सीटों पर दो चरणों में सात और सत्रह नवंबर को हुए मतदान में एक हजार एक सौ इक्यासी उम्मीदवारों का चुनावी भाग्य ईवीएम में कैद हुआ था। अभी अभी मिले रुझानों के अनुसार मुख्यमंत्री भूपेश बघेल, वहीं राजनांदगांव से पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह आगे चल रहे हैं। वहीं रायपुर ग्रामीण से कांग्रेस प्रत्याशी पंकज शर्मा को बढ़त मिली है। अभनपुर सीट से कांग्रेस उम्मीदवार धनेंद्र साहू आगे चल रहे हैं। दुर्ग ग्रामीण से प्रदेश के गृहमंत्री ताम्रध्वज साहू पीछे चल रहे हैं। कवर्धा सीट से प्रदेश के कैबिनेट मंत्री मोहम्मद अकबर आगे चल रहे हैं। चित्रकूट सीट से कांग्रेस प्रत्याशी दीपक बैज आगे चल रहे हैं। अंबिकापुर सी-, सीट से उप मुख्यमंत्री और कांग्रेस प्रत्याशी टीएस सिंहदेव आगे चल रहे हैं। बिलासपुर सीट से भाजपा उम्मीदवार अमर अग्रवाल आगे चल रहे हैं। मुंगेली जिले की लोरमी सीट से प्रदेश भाजपा अध्यक्ष और सांसद अरुण साव आगे चल रहे हैं। छत्तीसगढ़ विधानसभा चुनाव में इस बार घोषणा पत्र और चुनावी वादों को लेकर काफी चर्चा रही। विभिन्न दलों के बीच एक से बढ़कर एक चुनावी वायदे करने की होड़ भी लगी रही। ऐसे माहौल में मतदाता किस दल को अपना समर्थन देने का मन बना रहा है, ये जानना निश्चित रूप से एक कौतूहल का विषय है। छत्तीसगढ़ के इस चुनावी माहौल पर बात करते हैं वरिष्ठ पत्रकार विभाष झा से। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका।
नमस्कार।
जी विभाष जी, सबसे पहले आपसे ये जानना चाहेंगे कि जिस तरह से मतगणना के रुझान आ रहे हैं, मतदाताओं ने क्या सोचकर मतदान किया होगा, किसे अपना प्रतिनिधि चुनने के लिए मतदान को अपना, आ, उस पर आगे बढ़े होंगे वो?
जी, मैं ये समझता हूँ कि इस बार छत्तीसगढ़ में शहरी क्षेत्र में बहुत कम मतदान हुआ है और <clears throat> ग्रामीण क्षेत्र में खासतौर से जो बस्तर के नक्सल प्रभावित क्षेत्र हैं वहाँ मतदान का प्रतिशत 75 से 80 और कई जगह इक्यासी प्रतिशत भी रहा।
जी। जी।
तो ये एक बात रेखांकित करने वाली है कि जो ग्रामीण मतदाता है उसका लोकतंत्र में बहुत गहरा विश्वास है, जबकि शहरी क्षेत्र में हम ये धारणा मानकर चलते हैं, ऐसी बात सोचते हैं कि जो मतदाता है या आमतौर पर नागरिक है वो बहुत जागरूक है, उसके पास जनसंचार सूचना के अनेक माध्यम हैं।
हम्म, हम्म। जी। जी।
लेकिन इसके बाद भी अब रायपुर राजधानी क्षेत्र की बात करिए तो यहाँ चार विधानसभा सीटों में बावन और तिरपन प्रतिशत वोटिंग हुई है, तो ये बहुत कम आंकड़ा है। तो मैं समझता हूँ कि जो गांव का मतदाता है वो लोकतंत्र में बहुत गहरा विश्वास करता है और शहरी मतदाता शायद अपने अनुकूल सरकार या परिस्थितियों का इंतज़ार कर रहा है, उसको लगता है मेरे लिए क्या फ़ायदे की बात है, ये सोचकर ही वो वोट देने से थोड़ा उदासीन नज़र आता है।
जी।
तो ये एक बात मुझे देखने को लगती है।
जी, लेकिन देखा जा रहा है विभाष जी कि शहरों की तुलना में ग्रामीण क्षेत्रों में मतदान का जो प्रतिशत है वो काफ़ी ज़्यादा रहा और शहरी क्षेत्रों में मतदान का प्रतिशत काफ़ी कम देखने को मिला। क्या कुछ कारण हो सकते हैं इसके?
जैसा कि मैं आपसे मैं कह रहा था कि जो शहरी मतदाता है वो ये सोचता है उसके पास और भी काम है या वोट डालना उसके लिए उतना बड़ा विषय नहीं है, जबकि जैसे हम लोग अपने पारंपरिक त्यौहार मनाते हैं तो वैसे लोकतंत्र का सबसे बड़ा त्यौहार तो मतदान ही है।
जी। हम्म हम्म।
यदि हम इसको भी इस नज़रिए से देखें कि हम जब मतदान करेंगे तो जैसा कि राजनीति विज्ञान के जो विशेषज्ञ कहते हैं कि you get the government you deserve, मतलब आप उसी तरह की सरकार को प्राप्त करते हैं जिस तरह की आप पात्र हैं, योग्य हैं।
जी। जी।
तो अगर हम मतदान करेंगे तो हमें उसी के अनुसार एक अच्छी सरकार मिलेगी, और यदि हम मतदान नहीं करते हैं और सरकार फिर आगे जो काम करती है तो हमें उसके खिलाफ फिर कोई शिकायत करने का एक नैतिक अधिकार हम खो देते हैं, ये मुझे लगता है।
हम्म हम्म।
तो मैं समझता हूँ कि शहर के मतदाता को भी आगे आके उसी तरह से मतदान करना चाहिए जैसा कि ग्रामीण क्षेत्रों में हम देखते हैं कि 18 से 20-25 किलोमीटर लोग पैदल चलते हैं, पिछली रात से शुरू करते हैं चलना और सुबह मतदान केंद्र के पास पहुंच जाते हैं 7 बजे और लाइन में लग के वोट डालते हैं।
हम्म। जी।
तो ये जो उत्साह है, ये जो उमंग है, ये डेमोक्रेसी के प्रति, लोकतंत्र के प्रति जो एक विश्वास है, ये शहरी क्षेत्रों में भी अगर नज़र आए तो मैं समझता हूँ कि चुनावी तस्वीर बहुत अलग होगी।
हम्म। हम्म। अलग होगी, बिल्कुल।
प्लीज़।
आ, निर्वाचन आयोग ने चुनाव को रुचिकर बनाने के लिए, लोगों को मतदान से जोड़ने के लिए अपनी तरफ से पूरी भूमिका निभाई है, पूरे काम किए हैं, फिर भी क्या कुछ कमी रह गई होगी कि लोगों ने मतदान नहीं किया?
जी। आ, मैं ये समझता हूँ कि निर्वाचन आयोग ने जो काम किया वो तो बहुत प्रशंसनीय है, बहुत सराहनीय है। हम खुद भी कवरेज के दौरान देखते हैं कि पिछले 2-3 चुनाव से लगातार निर्वाचन आयोग इस बात के लिए प्रयास करता है कि शहरी, ग्रामीण सभी क्षेत्रों में 100% मतदान हो, और अगर ये लक्ष्य हासिल हो जाए तो इससे अच्छी बात कुछ और हो नहीं सकती।
हम्म। जी। हम्म हम्म।
लेकिन 78 या 80 या 85 फीसदी मतदान भी अगर होता है तो ये मोर देन सफिशिएंट या बहुत अप्रिशिएबल है, बहुत अच्छा है, बहुत सराहनीय है।
हम्म।
लेकिन दुर्भाग्य से इस बार जो हम देख रहे हैं मतदाताओं का रुझान, ख़ासतौर से कस्बाई इलाकों में और जो बड़े शहरों में, तो लोग अपने काम में बिज़ी हैं, लोग मतदान को पहली प्राथमिकता नहीं दे रहे हैं।
हम्म हम्म।
ये बहुत अच्छा संकेत नहीं है। मैं एक जर्नलिस्ट हूँ तो मैं समझता हूँ कि हमें वोट ज़रूर डालना चाहिए और हम वोट डालेंगे तो सरकार के प्रति हमारा विश्वास प्रकट होगा और सरकार को भी एक अच्छा काम करने का मन लगेगा कि इतनी बड़ी संख्या में जनता ने हमें समर्थन दिया है, जनादेश दिया है, तो उनको जिम्मेदारी का एहसास होगा कि उनकी अच्छाई के लिए, उनकी बेहतरी के लिए, उनके विकास के लिए कुछ काम किया जाए।
जी। जी।
सरकार भी सोचती है कि 60% वोटिंग शेयर से हमने सरकार बना ली है, तो वो जो एक दायित्व का जो बोध है, सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उसमें कहीं ना कहीं कुछ कमी रह जाती है, ऐसा मैं समझता हूँ।
हम्म हम्म। जी। जी। जी, बिल्कुल।
बिल्कुल विभाष जी, बातें जारी रखेंगे। इसी बीच प्रदेश की सब सभी 90 विधानसभा क्षेत्रों के रुझान लगातार आ रहे हैं। भरतपुर सोनहत सीट से केंद्रीय राज्य मंत्री और भाजपा प्रत्याशी रेणुका सिंह आगे चल रही हैं। दुर्ग शहर से कांग्रेस प्रत्याशी अरुण वोरा पीछे चल रहे हैं। खरसिया सीट से कैबिनेट मंत्री और कांग्रेस प्रत्याशी उमेश पटेल बढ़त बनाए हुए हैं। कोंटा सीट से कांग्रेस प्रत्याशी और कैबिनेट मंत्री कवासी लखमा पिछड़ गए हैं। जी विभाष जी, हम बात कर रहे थे वोटर्स की, तो इस बार जो है वोटर्स में युवा मतदाताओं की संख्या काफी बढ़ी है।
जी।
जो युवा मतदान करते हैं, क्या सोचकर, क्या आ, उनके मन में क्या विचार आता होगा कि वो अपने प्रतिनिधि को किस तरह से मतदान करें, कैसा प्रतिनिधि चुने?
आपने बहुत अच्छा सवाल किया कि हम खुद भी जर्नलिस्ट के तौर पे यंग लोगों से, नए लोगों से लगातार मिलते रहते हैं, क्योंकि हम ये जानना बड़ा ज़रूरी होता है कि जो आज का युवा वर्ग है, भविष्य में देश के जो फैसला करने वाली कुर्सियों पर यही लोग बैठेंगे, इनमें से कोई विधायक, कोई मंत्री, कोई सांसद भी बनेगा निश्चित रूप से।
जी। हम्म हम्म।
तो ये मतदाता आज जिस तरह का विचार लेकर आगे बढ़ रहा है, लोकतंत्र के प्रति जो इसका भरोसा है या विश्वास है, तो वो क्या सोचता है ये जानना हमारे लिए बड़ा ज़रूरी है।
हम्म। जी।
मैंने जो बात करके लोगों से जो पाया है वो ये है कि आपका जो आपका युवा है वो इधर उधर की बात नहीं करता, उसको सीधे अपने विकास के लिए जो मुद्दे हैं उस पर वो बहुत फोकस्ड है, बहुत केंद्रित है और राजनीतिक दलों से भी वो सीधे सीधे ये चाहता है कि मेरे क्षेत्र के लिए, मेरे इलाके के लिए, मेरे प्रदेश के लिए विकास की क्या योजना आपके पास है।
जी। हम्म।
यदि हम उसको कन्विंस कराते हैं, यदि हम उसको भरोसा दिलाते हैं, तो वो उस राजनीतिक दल को वो समर्थन देगा।
हम्म हम्म।
और ऐसा भी नहीं है कि वो एक बार जिसको दे रहा है उसको लगातार देता रहेगा। यदि आपका परफॉर्मेंस किसी दल का प्रदर्शन अच्छा नहीं हुआ तो ये भी तय मानिए कि अगले चुनाव में वो बदल भी सकता है। तो जैसे कि डेमोक्रेसी में हम ये ये क्लॉज भी देखते हैं कि अपने चुने हुए प्रतिनिधियों को वापस बुलाने का अधिकार भी हमारे इस निर्वाचन कानून में है।
जी। हम्म।
तो युवा मतदाता इस बात को भी सोच रहा होता है कि यदि इस व्यक्ति ने मेरे शहर के लिए, मेरे क्षेत्र के लिए पर्याप्त विकास कार्य नहीं किए तो निश्चित में रूप से मैं अगले चुनाव में इसको अपना वोट नहीं दूँगा।
हम्म हम्म। जी।
तो ये जो जागरूकता है, ये जो समझदारी का जो लेवल है, जो दर्जा है, ये अट्ठारह बीस साल के नए मतदाताओं में बहुत देखने को मिलता है।
बिल्कुल। हम्म हम्म।
और इस बार तो छत्तीसगढ़ में साढ़े सत्रह लाख करीब नए मतदाता जुड़े हैं।
जी।
तो ये मैं समझता हूँ कि चुनाव परिणाम को प्रभावित करने वाला एक बड़ा निर्णायक वर्ग है, ऐसा मैं समझता हूँ।
जी बिल्कुल। और वहीं अगर बात करें युवा मतदाताओं की, बहुत अच्छी बात कही विभाष झा ने। फिलहाल रुक करते हैं छत्तीसगढ़ सहित मध्य प्रदेश, राजस्थान और तेलंगाना में हुए विधानसभा चुनाव के लिए मतगणना आज कड़ी सुरक्षा व्यवस्था के बीच शुरू हो चुकी है। छत्तीसगढ़ के सभी सैंतीस जिला मुख्यालयों में आज सुबह से ही मतगणना को लेकर राजनीतिक दलों के कार्यकर्ता सक्रिय हो गए हैं।
गौरतलब है कि मतगणना स्थल पर लगाए गए सभी टेबलों में राजनीतिक दलों के प्रतिनिधि भी लगातार नजर बनाए रखेंगे। इसके लिए निर्वाचन आयोग द्वारा अधिकृत प्रत्याशियों के प्रतिनिधियों को भी प्रवेश पत्र जारी किए गए हैं। इसी बीच छत्तीसगढ़ में नई सरकार के गठन के लिए जनादेश आज शाम तक आ जाएगा। प्रदेश की 90 सीटों के लिए दो चरणों में हुए मतदान में एक करोड़ पचपन लाख मतदाताओं ने अपने मताधिकार का प्रयोग किया है। प्रदेश में इस बार सभी दलों को मिलाकर एक हजार एक सौ इक्यासी उम्मीदवार चुनाव में अपना भाग्य आजमा रहे हैं। इस चुनाव में कांग्रेस की ओर से मुख्यमंत्री भूपेश बघेल, उप मुख्यमंत्री टीएस सिंहदेव, विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर चरणदास महंत, प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष और बस्तर के सांसद दीपक बैज सहित 12 मंत्रियों की प्रतिष्ठा दांव पर लगी हुई है। वहीं भाजपा की ओर से पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह और पिछली सरकार के 16 मंत्रियों के अलावा दुर्ग के सांसद विजय बघेल, केंद्रीय राज्य मंत्री रेणुका सिंह और सांसद गोमती साय के भविष्य का फैसला भी इस चुनाव में होना है। और इसी बीच हमारे स्टूडियो में छत्तीसगढ़ विधानसभा चुनाव पर चर्चा लगातार जारी है। तो विभाष जी, एक सवाल मन में ये भी उठता है कि चुनाव आयोग ने इस बार 100% मतदान के लिए करीब दो महीने से जागरूकता अभियान चलाया, इसका कितना असर देखने को मिल रहा है?
अब मैं समझता हूँ कि ग्रामीण क्षेत्रों में तो अच्छा असर देखने को मिला। वहाँ पर जो कला जत्था के कार्यकर्ता या कलाकार जाते थे, जो नुक्कड़ नाटक होते थे या रंगोली, मेहंदी, चित्रकला के ज़रिए भी मतदान के बारे में, डेमोक्रेसी के बारे में, लोकतंत्र के बारे में ग्रामीणों को जो जानकारी दी गई और जो ग्रामीण मतदाता है वो देख रहा है कि ये जो भी अभियान चल रहा है इसके बहाने लोकतंत्र की कितनी ताकत है, उसका कितना सामर्थ्य है, वो मतदाता को जानने को मिला।
हम्म, हम्म। हम्म।
और इसका असर भी ये देखने को मिला कि गांव में देखिए कितना मतदान हुआ है। आप कांकेर धमतरी से लेकर के चारामा, कोंडागांव, केशकाल, फिर आगे सुकमा जिले के बीहड़ नक्सल प्रभावित क्षेत्र कोंटा तक भी जाएंगे तो 78 से इक्यासी बयासी फीसदी तक मतदान हुआ है। तो ये मैं मानकर चलता हूँ कि ये इसमें जागरूकता अभियान का एक बड़ा इसमें रोल है, ऐसी भूमिका है।
जी।
और दुर्भाग्य से ये जो मतदाता जागरूकता अभियान है इसका बड़े शहरों में उतना असर देखने को नहीं मिला।
हम्म, हम्म।
शायद ये जो मतदाता है वही ये मानकर चलता है कि मुझे तो सब मालूम है, तो मैं आगे और किसी चीज़ से जुड़ना नहीं चाहता।
जी।
कहीं ना कहीं एक ये जो एक निराशा का भाव या जो डेमोक्रेसी के प्रति जो एक उदासीनता का भाव है, इसको लेकर के मैं थोड़ा सा चिंतित हूँ कि मुझे लगता है कि यदि अभियान को हमें शहर में भी अगर लोकप्रिय बनाना है तो शहरी मतदाताओं के लिए कुछ अलग तरीके से काम करना पड़ेगा।
जी। हम्म, जी।
निर्वाचन आयोग का प्रभाव प्रयास तो बहुत सराहनीय है, लेकिन वो गांव के क्षेत्र में बड़ा कारगर रहा और शहर में उतना कारगर नहीं हो पाया, तो मतदाताओं को ही जोड़ना पड़ेगा।
जी, जी। विभाष जी? जी।